हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Hindi News World में। तो दोस्तों, ये खबर जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वह जुड़ी हुई है america और चाइना से। आप सभी लोग जानते हैं कि america और चाइना एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हैं तथा जहां america पहले से ही सुपर power है, वहीं चाइना america को पछाड़कर सुपर power बनने की कोशिश कर रहा है। लेकिन चाइना की इस महत्वाकांक्षा को america पूरा नहीं होने देना चाहता। आप सभी लोग जानते हैं कि आज के इस युग में एक दूसरे की अर्थव्यवस्था एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। दुनिया में कहीं पर भी कोई भी क्राइसिस पैदा होता है तो उसका असर दूसरे देशों पर भी देखने को मिलता है। यही असर पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर रूस Ukraine के युद्ध को लेकर पड़ा है, जहां यूरोप के कुछ देश आर्थिक मंदी से गुजर रहे हैं, वहीं कुछ देश डिफॉल्टर होने की कगार पर पहुंच चुके हैं। जहां एक तरफ यूरोपीय देश तथा america Ukraine को भर भर कर हथियार दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर रूस इन सभी देशों से अकेले एक साल से लड़ रहा है। जिस बात से america भी हैरान है कि रूस के ऊपर इतने कठिन आर्थिक प्रतिबंधों के बावजूद रूस अभी तक युद्ध में टिका हुआ है। ऐसे में अमेरिकी विदेश मंत्री AntonyBlinken का एक स्टेटमेंट आया है, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि चीनी कंपनियां पहले से ही रूस को नॉन लीथल सपोर्ट उपलब्ध करा रही हैं, लेकिन नई जानकारी के अनुसार चीन रूस को लीथल सपोर्ट देने पर भी विचार कर रहा है। जहां लीथल सपोर्ट का मतलब है हानि पहुंचाने वाले साजो सामान, जैसे कि गोला बारूद, और नॉन लीथल सपोर्ट का मतलब है हानि ना पहुंचाने वाले सामान। america के इस बयान पर चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन ने कहा है कि america को दूसरों पर आरोप मढ़ने की झूठी सूचनाएं फैलाने जैसे कार्यों को बंद कर देना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि america स्वयं लगातार हथियारों की सप्लाई कर रहा है। चीन रूस Ukraine युद्ध के बीच सभी शांति वार्ताओं का समर्थन करता है। चीनी प्रवक्ता ने आगे कहा कि चीन नहीं बल्कि america युद्ध में हथियार भेज रहा है और वह चीन रूस संबंधों में किसी के हस्तक्षेप को स्वीकार नहीं करेगा। संघर्षों को हवा कौन दे रहा है, लड़ाई में उकसाने के लिए चाकू कौन भेज रहा है? चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर putin के सहयोगी हैं। चीनी विदेश मंत्रालय ने आगे कहा कि चीन america की ओर से रूस के साथ संबंधों को लेकर दबाव और आरोप स्वीकार नहीं करेगा। ब्लिंकन का यह बयान म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में चीनी राजनयिक वांग यी के साथ मुलाकात के बाद आया है। तो दोस्तों, यह तो हम लोग सभी जानते हैं कि चीन रूस को अपना बड़ा भाई कहता है और अगर यह संभावना प्रबल होती है कि चीन रूस को लीथल और नॉन लीथल प्रकार का सपोर्ट प्रोवाइड कराता है तो यह दुनिया के लिए भयानक स्थिति होने वाली है, क्योंकि यह युद्ध और लंबा खिंच सकता है, जिसकी वजह से दुनिया के अन्य देशों में खाद्य सामग्री की आपूर्ति तथा सप्लाई चेन में बाधा उत्पन्न हो सकती है, जिससे कि दुनिया के बहुत सारे देश भुखमरी के कगार पर पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों, आप कमेंट करके बताएं कि आग में घी डालने का काम कौन कर रहा है। कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।